तो हेलो दोस्तों, आप लोगों ने आरिफ और उसके दोस्त सारस के बारे में तो सुना ही होगा, क्योंकि अभी ये लोग बहुत ही ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल चल रहे हैं। तो गाइज अभी तक आप लोगों ने उनकी दोस्ती के बारे में सुना था, लेकिन अभी यहाँ पे कुछ अलग ही हो गया है। हाल ही में आरिफ के दोस्त सारस को वन विभाग के लोग अपने साथ लेके चले गए, जिससे इन दोनों के बीच की दोस्ती फिलहाल तो टूट ही गई है। सारस को वन विभाग टीम के द्वारा ले जाने के बाद आरिफ का रो रो कर बुरा हाल हो गया है, क्योंकि आप लोगों को पता ही हो कि इन दोनों के बीच की दोस्ती कितनी ज़्यादा गहरी थी। तो चलिए आप लोग को बताते हैं कि सारस आरिफ का दोस्त कैसे बना और वन विभाग की टीम इसे क्यों लेकर चली गई। तो ये घटना है उत्तर प्रदेश के अमेठी शहर की, जहाँ पर पिछले साल सारस एक खेत में घायल पड़ा हुआ था। सारस के पैरों में चोट लगी हुई थी, जिसे आरिफ ने देखा और उसे अपने साथ ले गया। आरिफ ने सारस की अच्छी तरह से चिकित्सा तथा उसकी देखभाल की और कुछ दिनों बाद सारस बिल्कुल ठीक हो गया। और जब से सारस ठीक हुआ वो आरिफ के साथ ही रहने लगा। आरिफ ने कभी ऐसा नहीं सोचा था कि पक्षी उसके साथ रहेगा। वो हर जगह उसका पीछा करता है और शाम के समय उसके साथ बाजार जाया करता था और साथ ही उसके साथ खेला भी करता था। जब भी सारस के पास कोई दूसरा पक्षी आता था तो वो बरामदे के नीचे छिप जाता था, मानो वो आरिफ का साथ नहीं छोड़ना चाहता हो। सारस कभी कभी अपने दोस्तों के साथ भी उड़ जाता था, लेकिन ये शाम को हमेशा वापस आ जाता था। आरिफ के अलावा सारस आरिफ के परिवार सहित अन्य किसी के साथ भी दोस्ताना नहीं था। तो यही थी आरिफ और सारस की कहानी, जो कि कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर बहुत ही ज्यादा वायरल हो रही थी। तो अभी आप लोग यही सोच रहे होंगे कि सारस को वन विभाग की टीम द्वारा क्यों लेकर चला गया। खैर मुझे भी इसके बारे में नहीं पता है कि आखिर वन विभाग की टीम इसे क्यों लेकर चली गई। लेकिन यहाँ पे आप लोगों को एक बात याद होगी कि अभी कुछ दिन पहले Akhilesh Yadav, जो कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे, वो आरिफ और उसके दोस्त सारस से मिलने आए हुए थे। उनके मिलने के कुछ दिन बाद ही सारस को वन विभाग की टीम द्वारा ले जाया गया। तो यहाँ पे Akhilesh Yadav का कहना है कि उनके सारस से मिलने के कारण ही वन विभाग की टीम उसे लेकर गई है।
सारस इसलिए छीन लिया गया क्योंकि मैं इनसे मिलने चला गया। सारस इनसे छिना इसलिए केवल मैं इनसे मिलने चला गया, मैंने बधाई देने चला गया।
खैर मेरा यहाँ पर एक ही सवाल है कि अगर आरिफ के साथ सारस एक साल पहले से रह रहा था तो वन विभाग की टीम इसे पहले क्यों नहीं लेकर गई। खैर आप लोगों को इसके बारे में क्या लगता है और क्या सारस को वापस आरिफ के पास भेज दिया जाना चाहिए, इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा।